हेलो दोस्तों, Annpurna rasoi ghar में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो आज हम फिर एक रेसिपी लेकर के आए हैं। तो आज हम बनाने वाले हैं कोहड़े की पत्ते की साग, जो कि बहुत ही बढ़िया एकदम टेस्टी बनता है। तो आप एक बार मेरे तरीके से कोहड़े के पत्ते के साग एक बार बनाकर ज़रूर खाएँ। जो तो दोस्तों, आज के कोहड़े के पत्ते के साग बनाने वाले हैं एकदम देसी तरीके से, जो कि बहुत ही ज़्यादा इसका स्वाद अच्छा लगता है खाने में। तो सबसे पहले आपको कोहड़ा के पत्ता लेना होगा और एकदम पत्ता जो है एकदम थोड़ा सा कोमल होना चाहिए, नहीं एकदम सॉफ्ट ही होना चाहिए पत्ता। तो आप देखिए इसके जितने भी ऊपर के रेसेस है, इस तरह हम डंठल के ऊपर, पत्ते के ऊपर जो डंठल रहता है, इसे हल्का सा इसे हम नाखून से इस तरह करेंगे तो इसके सारे रेसेस जो है निकल जाएगा। इसके रेसेस निकालना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप ये नहीं निकालेंगे तो जब साग बनाएँगे तो तो खाने में बार बार मुँह में आएगा और इसका अजीब तरह का मतलब ऐसा लगेगा कि बाल जैसा लगेगा आपको। तो उसका जो रेसेस होता है निकालना इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो सारा हम इसी तरह पत्ते के रेसेस निकाल लेंगे और इस तरह बीच से हम इसे लंबे लंबे इस तरह पत्ते को फाड़ लेंगे। तो पत्ते को हम फाड़ करके ले लेंगे और इस सारे पत्ते को हम देखिए बना करके ले लिए। अब इसे हम एकदम महीन काटेंगे, एकदम बारीक। तो आप चाकू से भी काट सकते हैं या आप फंसुल से भी काट सकते हैं। तो हम यहाँ इसे फंसुल से काट ले रहे हैं। एकदम एकदम बारीक काटना है आपको, जिससे क्या होगा जब ये बनेगा तो बहुत ही अच्छा से गल जाएगा। तो देखिए हमें इस तरह का काटना है और इसके जो कटिंग है देखिए एकदम बारीक कटा हुआ है। और यहाँ पे एक दो फूल कोहड़ा का उसी में था, तो हम इसे भी निकाल करके इसका बीज का हटा दिए हैं और निकाल करके ले लिए हैं। आप कढ़ाई में तेल रखेंगे, कोई भी आप तेल ले लीजिए, सरसों तेल या रिफाइन तेल, जो आप तेल खाते हैं वो तेल ले लीजिए। और तेल में हम यहाँ पे राई लेंगे, आधा चम्मच राई रखेंगे, आधा चम्मच मेथी रखेंगे और थोड़े से यहाँ पे हमने अजवाइन लिए हैं। आप चाहें तो इसमें पचफोरन का भी दे सकते हैं फ़ोरन, उससे भी बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो हम अलग-अलग यहाँ फ़ोरन डाले हैं क्योंकि पचफोरन हम इसमें नहीं डाले हैं। अब यहाँ पे हम साग को धो करके ले लिए हैं। ध्यान रहे आपको साग को पानी से अच्छे से दो तीन बार आपको फ्रेश धोना है और इसे हम छिमक देंगे और बढ़िया से इसे छुलनी से चला करके और इसे भी हम ढक देंगे और गैस के यहाँ कम कर देंगे। तब तक हम मसाला तैयार कर लेंगे। तो मसाले में एक बड़े चम्मच से हम पीला सरसों लिए हैं, कोई भी सरसों ले लीजिए, लहसुन लेंगे और हल्दी, मिर्ची पाउडर, और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल करके बढ़िया सा पेस्ट पीस करके ले लेंगे। जब भी आप अगर मसाला पीसते हैं तो उसमें हल्दी ज़रूर डाल करके पीसे, क्योंकि उससे क्या होता है मसाला जो है उसमें एक कलर बढ़िया आता है। अब साग को ढक्कन हटा करके चला लिए हैं और मसाले को हम साग के अंदर डाल देंगे। तो आप देखिए मसाले जो है एकदम महीन पिसा हुआ है और जार में लगा हुआ है। तो इसमें हम आधा गिलास बराबर पानी रखेंगे और अच्छे से इसे मिला करके हम साग के अंदर डाल देंगे और इसे मसाले के साथ अच्छे से साग को हम चला करके ले लेंगे। अब हम साग के अंदर नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे तो नमक और तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे हम ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, जार हम अच्छे से नहीं पानी डाल करके रखे थे तो उसमें और थोड़ी सी मसाला लगा हुआ है। तो आधा कप हमने और पानी डाल करके और इसे हम मसाले के साग को अच्छे से भून लेंगे और इसमें हम कलर के लिए थोड़ी सी कश्मीरी मिर्ची पाउडर डाल लेंगे। तो लाल कश्मीरी मिर्ची पाउडर तीखा नहीं होता है क्योंकि वो खाली कलर के लिए डाला जाता है। और अच्छे से हम साग को देखिए चला लिए हैं और चलाते में ही साग जो है अच्छे से गलने लगा है। अब इसे हम फिर से एक ढक्कन से ढक देंगे ताकि साग जो है अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो जाए और मसाला जो है अच्छा से पक जाए, इसका स्वाद खाने में अच्छा लगे। और साग बनाते समय आपको ज़्यादा इसमें पानी नहीं डालना है क्योंकि ये कोहड़ा का पत्ता है तो बहुत ही जल्दी गल जाता है, तो इसमें ज़्यादा पानी मत डालिएगा। तो देखिए साग जो है अच्छे से गल गया है और मसाले जो है इसके अच्छे से एकदम सूख चुका है और बहुत ही बढ़िया एकदम सॉफ्टी बन गया है। तो अब इसे हम छोलनी से हल्का सा इस तरह मिला लेंगे जिससे साग जो है अच्छे से मिल जाए और देखने में और खाने में भी इसका टेस्ट जो है अच्छा लगे। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आज की कोहड़े की पत्ते की रेसिपी आप सभी को अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल को, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसी रेसिपी देखने के लिए साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि जो भी मैं वीडियो डालूंगी उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहेगा।
तो अब हम साग को सर्व कर लिए हैं और इस साग के साथ आप रोटी चावल के साथ खा सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इसका स्वाद खाने में अच्छा लगता है। तो अगर रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कमेंट करना ना भूलें दोस्तों। फिर मिलूंगी आगे के वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद आप सब।